हैशटैग एजुकेशन में आप सभी का स्वागत है। दीक्षा द्वारा संचालित ज्ञानांकुरण ऑनलाइन कोर्स में कक्षा 6 से 12 तक के छात्र छात्राओं का रजिस्ट्रेशन दीक्षा ऐप में कैसे करें, यह इस वीडियो के माध्यम से समझाया गया है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक तथा सब्सक्राइब कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दीक्षा ऐप के माध्यम से हमारे उत्तराखंड राज्य के सभी शिक्षकों ने ऑनलाइन प्रशिक्षण प्राप्त किया है। दिनांक 11 अप्रैल 2022 को एससीईआरटी उत्तराखंड देहरादून के द्वारा सभी विद्यालयों के लिए एक आदेश जारी किया गया है, जिसका मुख्य विषय उत्तराखंड राज्य के शासकीय एवं अशासकीय के सभी छात्रों को कक्षा 6 से 12 तक दीक्षा ऐप के माध्यम से संचालित ऑनलाइन ज्ञानांकुरण कोर्स में प्रतिभाग करना है। इसके लिए सभी छात्रों के मोबाइल में दीक्षा ऐप को डाउनलोड करना तथा उसमें सभी छात्रों को रजिस्टर करना अनिवार्य है। छात्रों को प्रत्येक माह ऑनलाइन कोर्स दिए जाएंगे जिनको करना अनिवार्य होगा, परंतु विद्यार्थियों पर कोर्स करने का अनावश्यक दबाव नहीं बनाया जाएगा। छात्रों को कोर्स में 70% अंक लाने की भी बाध्यता या अनिवार्यता नहीं है। अगर उनके 70% से अंक कम आते हैं तो भी उनको ई सर्टिफिकेट प्रदान किया जाएगा। सभी विद्यार्थी दीक्षा ऐप में 15 अप्रैल के बाद से ही अपना पंजीकरण करवा सकते हैं तथा 1 मई से जो कोर्स प्रारंभ हो होंगे उन्हें वह कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले कक्षा अध्यापक अपने कक्षा के छात्रों के मोबाइल में दीक्षा ऐप को डाउनलोड या इंस्टॉल करवाएं तथा उनका पंजीकरण उन्हीं के मोबाइल नंबर से कराएं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताना चाहते हैं कि किस प्रकार आप अपने मोबाइल में दीक्षा ऐप डाउनलोड करें और कैसे कोर्स को रजिस्टर करें। तो आओ चलें सीखें कि कैसे हमें दीक्षा ऐप को डाउनलोड करना है और रजिस्टर करना है। तो अब हम सबसे पहले दीक्षा ऐप को अपने फ़ोन पे डाउनलोड करेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप प्ले स्टोर पे जाएंगे, प्ले स्टोर, और यहाँ पर ऊपर सर्च में जाकर दीक्षा ऐप आप लिख देंगे तो दीक्षा ऐप आ गया। यहाँ पे इंस्टॉल आ रहा है, इसको जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है और ये घूम रहा है।
ये 83% हुआ और ये लगभग पूरा हो जाएगा। ये ओपन आ गया यहाँ पे। हम यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं और अपने फ़ोन में बैक जाके भी देख सकते हैं कि ये कहाँ पर इंस्टॉल हुआ है। तो अब यहाँ पे हम जाके देखेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे ये दीक्षा ऐप आ गया है यहाँ पे। अब हम इसको जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे तो इसका सबसे पहले इंटरफेस यहाँ पर खुलेगा। तो आप देख रहे हैं प्रोसेस में खुल गया। अब वेलकम टू दीक्षा आया हुआ है। यहाँ पे हमें कोई लैंग्वेज चूज़ करनी है तो हम इंग्लिश ले सकते हैं या हिंदी, जिसमें भी आपको आसानी हो। तो हम इंग्लिश जैसे हमने चुन लिया, नीचे कंटिन्यू आ रहा है, इसको हम क्लिक करेंगे और जैसे हम इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ रहा है टीचर, स्टूडेंट्स, ऑफिशियल और पेरेंट्स। तो हम इसमें स्टूडेंट्स, क्योंकि हम स्टूडेंट्स हैं, हमें ये कोर्स करने हैं, तो हम स्टूडेंट्स को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप देख रहे हैं अगला इंटरफेस खुला। यहाँ पे नीचे आ, सबसे नीचे आ रहा है सिलेक्ट बोर्ड, इसको क्लिक करके हम यहाँ पे बोर्ड चुन लेंगे। तो आपका बोर्ड उत्तराखंड बोर्ड है, तो यहाँ पे स्टेट, ये स्टेट उत्तराखंड आ गया, इसको हम चुन लेंगे। इसके बाद सबमिट करेंगे। फिर यहाँ ऊपर बोर्ड अपने आप सेलेक्ट हो गया। मीडियम हम क्या लेंगे, अगर आपका हिंदी मीडियम है तो आप हिंदी लीजिए, अगर इंग्लिश है तो इंग्लिश लीजिए। तो मैंने हिंदी ले लिया है। इसके बाद मैंने सबमिट कर दिया है। इसके बाद क्लास, क्लास आप कोई जिस क्लास में आप हो उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं टेंथ में हूँ तो टेंथ सेलेक्ट कर लिया मैंने। इसके बाद मैं सबमिट कर दूंगा। इसके बाद कंटिन्यू फिर आगे बढ़ेंगे। तो इसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर दीक्षा ऐप का इंटरफेस पूरा आ गया है। ये एक ऐड आई है, इसको हम हटा देते हैं। तो यहाँ पर आया है। तो अब हम सबसे पहले यहाँ देखेंगे कि हमने क्लास टेन चूज़ करा था तो क्लास टेन आ रहा है, हिंदी मीडियम ऊपर आ रहा है। और ये जो तीन लाइन है यहाँ पे भी ऑप्शन आते हैं। यहाँ पर इस समय यहाँ पे लॉगिन नहीं आ रहा है, तो उससे घबराने की कोई बात नहीं है। इसको हम बैक करते हैं और यहाँ पर जो आपका एक आइकन बना हुआ है, ये जो प्रोफाइल आइकन है, और एक ये डाउनलोड वाला आइकन है, और यहाँ पे एक ये कोर्स का आइकन है। तो कोर्स को जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे कोर्स खुलेंगे। जैसे आप देख रहे हैं यूके gyanankuran mathematics chapter first ten class के लिए। इसी प्रकार गणित का है एक और कोर्स, साइंस का कोर्स है, विज्ञान का कोर्स है। तो ये चार कोर्स यहाँ पे दिख रहे हैं, मैथ्स के दो कोर्स और साइंस के दो कोर्स। तो अभी हम पहले प्रोफाइल में जाएंगे। तो ये प्रोफाइल में आप देख रहे हैं कि अभी गेस्ट दिखा रहा है। तो आप यहाँ चाहते हो कि आपका नाम आए वो आए, तो अभी हम इसको देखते हैं कि कैसे आएगा। तो गेस्ट है, आप जैसे गेस्ट को क्लिक करेंगे यहाँ पर तो आप देखेंगे यहाँ पे ये ये इस प्रकार खुल जाएगा एडिट प्रोफाइल। तो आप स्टूडेंट्स हैं तो यहाँ पे अपना नाम भी यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे मैंने अपना नाम लिख दिया यहाँ पे गार्गी।
ये लिख दिया मैंने नाम, बोर्ड लिख दिया हिंदी क्लास टेन, सब्जेक्ट आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, मैथ्स हो जो भी हो, तो मैथ्स मैंने सेलेक्ट कर लिया और सबमिट कर दिया, ठीक है, और उसके बाद सेव कर दिया मैंने यहाँ पे। अब आप देख रहे हैं कि अभी यहाँ पे मेरा एडिट नहीं हुआ है, तो हम कोर्स में जाएंगे, कोई कोर्स हम इनमें से चूज कर लेते हैं पहले, तब आप देखेंगे कि आपसे ये जब रजिस्ट्रेशन करोगे कोर्स में तो वहाँ पे आप अपने को प्रोफाइल में जाकर रजिस्टर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम कोर्स में क्लिक करते हैं। इससे मैं पहला वाला कोर्स चुन रहा हूँ, इसको मैंने सेलेक्ट किया, तो यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है ज्वाइन कोर्स। आपको ये कोर्स ज्वाइन करना है। जैसे आप इसको ज्वाइन में क्लिक करेंगे तो लॉगिन मांगेगा। यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, स्टार्टिंग में लॉगिन का ऑप्शन कहीं नहीं आ रहा है। तो लॉगिन में जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दो तीन, यहाँ पे दो तरीके का दे रखा है सिस्टम। एक तो रजिस्टर here they रखा है, साइन इन विथ गूगल दे रखा है। अगर आपके फ़ोन में पहले से ही आपने ईमेल बना रखी तो सबसे आसान तरीका यही है, इससे वो पासवर्ड नहीं मांगेगा। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपका ईमेल आपके फ़ोन में बना होगा आप उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, तो वही बहुत आसानी से आपका अकाउंट उसमें बन जाएगा। अगर ये ऑप्शन आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप यहाँ जाके रजिस्टर here में जाके क्लिक करेंगे तो यहाँ पूरे ऑप्शन खुल जाएंगे, यहाँ पर आप आसानी से अपने को रजिस्टर कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले जैसे ईयर है, ईयर आप देखोगे कि आपका डेट ऑफ बर्थ कब हुआ, तो यहाँ पे हम जैसे लिख देते हैं कि दो हज़ार आठ हमने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे नेम जैसे Gargi, J A R G I Gargi लिखा था मैंने। यहाँ पे मोबाइल नंबर आप डाल सकते हो, जैसे मैंने डाल दिया नाइन चौरानवे बारह एट्टी नाइन, जैसे मैंने नंबर डाल दिया। अब यहाँ पे मैं पासवर्ड बनाऊंगा, जो मैं पासवर्ड के लिए मेरे को कम से कम एट करेक्टर चाहिए, और एट करेक्टर में पहला वर्ड हमेशा आप बड़ा भी ले सकते हैं, कैपिटल ले सकते हैं। मतलब ऐसा करेक्टर आपको चुनने हैं आठ जो अल्फा न्यूमेरिक हो, मतलब कोई बड़ा कैरेक्टर हो कोई छोटा हो, उसमें मैथ्स के नंबर भी हो, साथ में हैश लगा सकते हो आप, उसमें एट the rate लगा सकते हो, कोई भी सिंबल लगा सकते हो। उससे क्या होगा, आपका पासवर्ड स्ट्रांग बनेगा। फिर कंफर्म पासवर्ड में जाके उस पासवर्ड को आप दोबारा करोगे और यहाँ पे अंडरस्टैंड करोगे, तो आप उसके बाद यहाँ रजिस्टर करोगे। जब आप रजिस्टर करोगे तो यहाँ पे ऊपर आपका जो मोबाइल नंबर होगा यहाँ पे ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पे डालोगे तो आप रजिस्टर हो जाओगे। तो एक तरीका ये है, वो उन बच्चों के लिए है जो जिनके फ़ोन पे ईमेल नहीं है या उन्होंने अपने फ़ोन में ईमेल असाइन नहीं किया हुआ है। तो मैं वो वाला मेथड बताता हूँ जो आसान है। तो साइन इन गूगल मैं इसको क्लिक करता हूँ, क्योंकि अधिकांश बच्चों के फ़ोन में आजकल ईमेल होता है। जैसे गार्गी नेगी लिखा, मैं जैसे इसको क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे कि ये उसको यहाँ से ले लेगा अपने आप। देखो यहाँ पे आने लग गया और ये कोर्स ज्वाइन हो जाएगा। स्टार्ट लर्निंग। देखो पहला कोर्स है मैथमेटिक्स का क्लास टेन के लिए, तो यहाँ पे जीरो परसेंट दे रखा है। अब मैं यहाँ पे स्टार्ट लर्निंग करूँगा, जैसे मैं इसको क्लिक करूँगा तो ये मेरा कोर्स खुलना शुरू हो जाएगा। ये देखो गार्गी नेगी आ गया, ये ईमेल से ही उसने अपना हमारा नाम उठा लिया है। यहाँ पे do not show, अब ये बार बार ये मैसेज नहीं आएगा। आप यहाँ पे टिक कर दीजिए, स्टार्ट लर्निंग पे जाइए। जैसे आप स्टार्ट लर्निंग पे जाएंगे तो आपके पास एक वीडियो ओपन होगी। ये इस प्रकार आप देख रहे हैं वीडियो ओपन हो गई है और बहुत शानदार तरीके से आप लर्निंग इसमें कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप जाएंगे, कोर्स करते चले जाएंगे। कोर्स मॉड्यूल है, पहला दे रखा है, दूसरा कोर्स दे रखा है जहाँ पे क्लिक किया था मैंने। इसमें वीडियो, ये जो चिन्ह बना हुआ है वीडियो का है। इसके कितने सारे कोर्स हैं, आप इसको कर सकते हैं। और इसे करते करते आप जब लास्ट में जाएंगे तो एक क्विज आएगा और उस क्विज को करने के बाद सेल्फ असेसमेंट आएगा। ये सेल्फ असेसमेंट एक प्रकार का क्विज होगा। इसको करने पे आपको जो अंक प्राप्त होंगे उससे आपका सर्टिफिकेट आएगा। अब इस समय ये ज़रूरी नहीं है कि आपके थर्टी परसेंट मार्क्स आए, फोर्टी। आप जब भी इसमें पार्टिसिपेट करें आपके जितने भी अंक आएंगे आपको सर्टिफिकेट ऑनलाइन आपके ईमेल पे आएगा। तो है ना ये एक मज़ेदार लर्निंग जो आप ऑनलाइन तरीके से बेहतर तरीके से सीख सकते हैं। इसी प्रकार आप कोर्स करते चले जाएंगे। ये जो चार कोर्स हैं, और यहाँ पे आप प्रोफाइल में जाएंगे तो आप देख रहे हैं कि अब आपका नाम आ चुका है, ये ईमेल से नाम आ चुका है गार्गी नेगी। तो ये आप देखेंगे जब आप कोर्स कर लेंगे तो यहाँ पे आपका एक कोर्स आ गया पहला। आपने इसको ऑन गोइंग दिखा रहा है क्योंकि आपने इसको ज्वाइन कर लिया लेकिन कंप्लीट नहीं किया। जब आप इसे पूरा कंप्लीट करेंगे तो यहाँ पे आएगा कंप्लीटेड यहाँ पे, तो इसको टिक करके आप यहाँ से दोबारा कोर्स में जा सकते हैं। तो आप इसको आसानी से ये कोर्स कर सकते हैं। तो इसी प्रकार आप धीरे धीरे सारे कोर्स कर लेंगे और इससे आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। और एक इनोवेटिव तरीका है कि दीक्षा ऐप के माध्यम से आप अपने जो लर्निंग स्किल है उसको आप बढ़ा सकते हैं और किसी भी कंटेंट को आसानी से समझ सकते हैं, चाहे आप उसको इंग्लिश में समझें और चाहे हिंदी में। तो जितने कोर्स आते जाएंगे आप उनको करते जाइए तो आपको एक लर्निंग में मज़ा आएगा। तो आप जल्दी से जल्दी अपने को इसमें रजिस्ट्रेशन करिए और उसके बाद एक तारीख से ये कोर्स आपके लिए ओपन हो जाएंगे।